लेने वाले हैं भगवान विष्णु अपनी करवट। तो कर लीजिए parivartini ekadashi के दिन ये उपाय और व्रत। चलिए जान लेते हैं कि 2024 में सितंबर माह में parivartini ekadashi kab hai. हिंदू धर्म में हर माह के शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष की ekadashi तिथि को ekadashi का व्रत रखा जाता है। ekadashi जो भगवान विष्णु को पूरी तरीके से उनकी पूजा आराधना के लिए समर्पित है। वहीं भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की ekadashi तिथि को parivartini ekadashi के नाम से जाना जाता है। इसी दिन भगवान विष्णु के लिए व्रत रखा जाता है, उनकी पूजा आराधना की जाती है। धार्मिक मान्यता है कि parivartini ekadashi के दिन व्रत और उपवास रखने से मोक्ष की प्राप्ति होती है और आपके सारे संकट दूर हो जाते हैं। और जो भी उपासक होता है यानी व्रत रखने वाला, उसके जीवन में सकारात्मक बदलाव आते हैं और साधक को अक्षय फल को प्राप्ति होती है, यानी जिस फल का कभी क्षय नहीं होता उस फल की प्राप्ति होती है, जो आपको ऐसा फल मिलता है जो आपके पूरे जीवन भर बना रहता है। तो चलिए जान लेते हैं कि परिवर्तनी कब है, 13 या फिर 14 सितंबर को। हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की ekadashi तिथि आरंभ हो रही है 13 सितंबर को रात को दस बजकर चालीस मिनट से और समाप्त होगी 14 सितंबर को रात आठ बजकर इकतालीस मिनट पर। तो ऐसे में उदया तिथि के अनुसार parivartini ekadashi का व्रत है जो 14 सितंबर दिन शनिवार को रखा जाएगा और इसका पारण होगा 15 सितंबर को सुबह में छः बजकर छः मिनट से लेकर सुबह के आठ बजकर चौंतीस मिनट तक पारण का व्रत का समय है ये। अब जान लेते हैं पूजा विधि क्या है, आपको ekadashi के दिन कैसे पूजा करनी है। तो उस दिन आपको सूर्योदय के समय उठना है और शुरुआत में ही आप विष्णु जी के ध्यान से शुरुआत करेंगे दिन की। उसके बाद घर को स्वच्छ कर खुद का भी नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान ध्यान करके साफ पीले वस्त्र पहनकर मंदिर की सफाई करो, सच्चे मन से व्रत का संकल्प लें। व्रत आप चाहे तो फलहार करके रहें या फिर जैसे भी आप रख सकते हैं। उसके बाद पूजा करने के लिए आप एक चौकी ले लीजिए, उस पर पीला कपड़ा बिछाकर भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की मूर्ति या फिर फोटो उनकी स्थापित कर दीजिए, क्योंकि साथ में माँ लक्ष्मी की भी पूजा करना बहुत ही ज़रूरी है और साथ में ही माता तुलसी की भी आपको पूजा ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि बिना तुलसी जी के पूजा के भगवान विष्णु की पूजा जो है वो अधूरी रहती है। उसके बाद आप फूल माला, धूप दीप, नैवेद्य विधि पूर्वक मंत्रों के साथ, जाप के साथ भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए। आप विष्णु चालीसा, व्रत कथा और ekadashi की जो हर एक ekadashi की एक कथा होती है, उस कथा को आपको पूजा के समय जरूर पढ़ना चाहिए।
विधिवत पूजा करने के बाद आखिर में आप भोग लगाने के बाद आरती करें और भगवान से क्षमा याचना कर अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए भगवान से प्रार्थना करें। इस तरीके से आपको पूजा करनी है और बाद में द्वादशी के दिन आपको इस व्रत का पारण करना है। पारण करने से पहले आप कुछ ना कुछ दान जरूर करें, अगर किसी को खाना खिला सके या फिर कुछ चीज़ों का दान जरूर करें, क्योंकि ekadashi के दिन दान करने का बहुत ही बड़ा महत्व होता है और इसका फल आपको बहुत ही हजार गुना मिलता है। तो ekadashi के दिन आप दान जरूर करें। अगर आप व्रत या पूजा नहीं रख पाए फिर भी आप कुछ ना कुछ दान जरूर करें। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी, तो लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।